कह रहे हैं कि जब अयोध्या का निर्णय आया तो कितने शांतिपूर्ण ढंग से यह सब कुछ हो गया, सब कुछ मिल बैठकर बातचीत के जरिए होता है, पर असदुद्दीन ओवैसी कहते हैं कि एक मस्जिद शहीद हो गई, अब दूसरे को नहीं करेंगे। ये चेतावनी है, ये केवल एक वक्तव्य उनका समझे, कैसे लें हम इसे? चेतावनी दे रहे हैं क्या? क्या धमकी है ये?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने 92 में जो बाबरी मस्जिद गिराई गई उसको क्राइम एक्ट माना। अगर वो क्राइम एक्ट ना हुआ होता तो क्या सुप्रीम कोर्ट का ये ये डिसीजन आता? यकीनन नहीं आता। इसलिए वो कहते हैं कि एक मस्जिद मुझसे छीन ली गई, अब मैं दूसरी मस्जिद छीनने नहीं दूंगा। इनको जितने भी ये Shararati tatv हैं, इनको मैं अपनी मस्जिद के खिलाफ कोई और दूसरी शरारत नहीं करने दूंगा। दूसरी बात, मैंने सारे वक्ताओं को सुना और ये जो बात आज की है इंपॉर्टेंट, वो ये है कि आखिर पहले की भी जो लीक हुई थी रिपोर्ट, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने सिलेक्टिव लीक कहकर लताड़ा था, और आज भी ये जो है, कल भी वीडियो वीडियो लीक हुई, जो कि ये भी अदालत का उल्लंघन है। हम मांग करते हैं कि ये कौन शरारत कर रहा है, क्योंकि जब पहले सर्वे हो रहा था तो उस वक्त भी वहां पे जो वकील साहब मौजूद थे विष्णु जैन जी, उन्होंने ही टेलीफोन लेकर झूठ बोलकर कि मेरे पिताजी की तबीयत खराब है, मुझे फोन दे दीजिए, क्योंकि वहां फोन ले जाने की इजाजत नहीं थी, और अपने पिताजी को कोर्ट भेज दिया था और एक तरफा डिसीजन करा लिया था। और वही अब जब कल लीक हुई वीडियो, उसको लेकर के फिर वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चले गए। तो ये पैटर्न बताता है कि ये जो पक्ष है ये बाकायदा लीक कराता है और लीक करा के फिर उसका फायदा उठाता है, और कहीं कहीं वो एक पक्षीय अपने डिसीजन भी ले लेता है।
पर क्या आप केवल पैटर्न देखेंगे या उन तस्वीरों को भी देखेंगे?
तो ये जो संविधान का मजाक उड़ रहा है, ये पूरा देश देख रहा है, न्यायालय का जो मजाक उड़ रहा है, एक तो ये गलत है।
क्या सिर्फ पैटर्न देखें या उन तस्वीरों में त्रिशूल को भी देखें मस्जिद की दीवारों पर?
मैं दूसरी बात ये कहना, जी हाँ, मैं उसको भी आ रहा हूँ, मैं मैडम मैं उस पर भी आ रहा हूँ। दूसरी बात की जो हमारे सुधांशु चतुर्वेदी साहब जो एक राज्यसभा के सांसद भी हैं और एक पार्टी के प्रवक्ता भी हैं, तो एक तो ये संसद की अवहेलना कर रहे हैं, उस 91 एक्ट को मान नहीं रहे। भाई जब तक जब तक एक्ट बदल नहीं जाता तब तक तो इनकी जिम्मेदारी है कि ये संसद की मर्यादा और संसद के एक्ट को बाकायदा माने और लागू कराएं। सरकार में है तो ये जबरदस्ती इनको लागू कराना पड़ेगा। तीसरी बात, अपने प्रधानमंत्री और संघ प्रमुख को और अध्यक्ष को, जेपी नड्डा साहब को, सबको नकार रहे हैं। ये समझ रहे हैं कि देशवासी समझते नहीं है बात को। यहाँ टीवी, टीवी पे बैठ के ये जो ज्ञान दे रहे हैं, पूरा एक तरफा ज्ञान दे रहे हैं, तो फिर अपने अध्यक्ष की क्यों अवहेलना कर रहे हैं? क्या तो अध्यक्ष ने गलत बयान दिया या ये गलत बयान दे रहे हैं?